कि सरकार की ओर से आश्वासन तो ज़रूर दिया गया था कि खिलाड़ी को जो सम्मान है, सभी खेलों के खिलाड़ियों को बराबर सम्मान जो है वो सरकार की ओर से दिया जाएगा, लेकिन देखना होगा कब तक ये जो सम्मान है वो पेसापालो के खिलाड़ियों को जो है मिल पाता है। लेकिन शालू, अगर हम बात करें, ये तो आपके खेल की बात हो गई कि पेसापालो खेल को लेकर आप किस तरह से आगे बढ़ रही हैं। हालांकि ये जो जर्सी आप पहनकर बैठी हैं आज यहाँ पर, कितना प्राउड आप फील करती हैं जब ये जर्सी पहनकर बैठती हैं?
हमें बहुत प्राउड फील होता है जब हम ये जर्सी डाल के बैठते हैं या ये जर्सी डाल के हम कहीं जाते हैं या हमें मान सम्मान दिया जाता है कहीं, तो उस समय बहुत प्राउड फील होता है कि हमने अपने देश के लिए कुछ किया है।
अभी और क्या कुछ तैयारी है आपकी आगे इस खेल को लेकर अगर हम बात करें?
अभी
हालांकि इंडिया की जर्सी तो आपको अपने आप में गौरव से भर देती होगी।
जी, अभी जो हमारा वर्ल्ड कप होना है 2019 में, वो इंडिया में ही होना है, तो हम उसी की तैयारी कर रहे हैं कि इस बार, पिछली बार हमने उसमें ब्रॉन्ज मेडल लिया था, इस बार हमने उसमें गोल्ड मेडल लेना है। तो हमारा अभी यही टारगेट है कि हम उसमें गोल्ड मेडल लें।
इस बार गोल्ड मेडल जो है उसको भारत के लिए लेकर आना, भारत के नाम गोल्ड मेडल करना है, या ब्राउन से संतोष नहीं है, गोल्ड मेडल पर कब्जा करना है।
जी।
लेकिन चालू इसके साथ ही अगर आपके स्कूल टाइम की हम बात करें, क्योंकि आर्थिक परेशानियां थीं, अभी आपने कॉलेज हाल ही में कंप्लीट किया है, इससे पहले स्कूल की पढ़ाई आपकी किस तरह से आपने पूरी की और साथ ही अभी कॉलेज जो है वो आपने कैसे पूरा किया?
स्कूल की पढ़ाई तो मैंने regular government senior secondary school से की है। जो आगे की पढ़ाई है, मेरी ग्रेजुएशन हुई है, वो मेरी प्राइवेट कॉलेज, प्राइवेट से हुई है, मैंने प्राइवेट की थी।
प्राइवेट आपको खेल की वजह से आपने प्राइवेट की या फिर आर्थिक समस्या थी इस वजह से?
नहीं, आर्थिक समस्या की वजह से मैंने ये प्राइवेट ही की है।
और अभी आगे आपको क्या करना है?
आगे अभी बीपीएड करनी है।
आपको खेल के अलावा, क्योंकि पेसापालो तो आप पहले से ही खेल रही हैं, तीन साल हो गए हैं इस खेल को आगे और बढ़ाना है आपको, इसके अलावा आप और क्या करती हैं?
इसके अलावा जो मेरी स्कूली गेम में थी वो उसमें मेरी बैडमिंटन और हैंडबॉल का था, तो जो मेरा बैडमिंटन का है वो मेरा स्टेट लेवल का, और जो हैंडबॉल में उसमें मैं पहले भी नेशनल खेल चुकी हूँ।
हम्म। नहीं, लेकिन फ्री टाइम अगर शालू शर्मा को मिलता है अपने खेल की ट्रेनिंग से जो है थोड़ा फ्री टाइम मिलता है, तो फिर आप क्या करना पसंद करती हैं?
फिर तो अभी यही चलता है कि नहीं हमें खेलना है, अभी तो हमारा यही टारगेट है कि हमें वर्ल्ड कप लेना है, उसी में हम लगे हुए हैं कि नहीं हमें वर्ल्ड कप दिलाना है इंडिया को।
और हॉबीज़ क्या हैं आपकी?
हॉबीज़ तो बस यही है कि अपने माँ बाप का हमारा सपना पूरा हो, जो मम्मी पापा का सपना है वो पूरा करना चाहते हैं।
मम्मी पापा का सपना जो है वो पूरा करना है। मम्मी पापा का सपना है कि बेटी को स्टार बने, बड़ी खिलाड़ी जो है शालू शर्मा बने, जिसको इतना सपोर्ट मिला है।
जी। जी।
क्या अब आकर, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय खेल भी आप खेलती हैं, इतना खर्चा भी होता है, सब चीज़ें हैं, साथ ही सरकार का सपोर्ट जो है, जो सहयोग आपको चाहिए वो आपको नहीं मिल पा रहा है। क्या पेरेंट्स ने कभी सोचा या हार माननी गई पेरेंट्स की ओर से?
स्टार्टिंग में जब स्टार्ट हुआ था वर्ल्ड कप के लिए हमें फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो रही थी, तो एक बार ही मेरे पापा का मन हो गया था कि हमने अपनी बेटी को बेकार में भेजा इस गेम में, तो उन्हें थोड़ा सा लगा, डर सा लग रहा था कि इतनी दूर हमारी बेटी जाएगी तो पता नहीं किस प्रकार से क्या माहौल बाहर का रहेगा। तो हमारे जो रिश्तेदार हैं उन्होंने भी काफ़ी हमें, मेरे पेरेंट्स को बातें सुनाई कि आप लोग अपनी बेटी को क्यों आगे भेज रहे हो और <laughs> इनको तो पढ़ा लिखा के इनकी शादी कर देनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो फिर ये सब ताने उन्होंने रिश्तेदारों के सुने, पर मैंने उनको कहा कि पापा जो कोई बोलता है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप बस ये ध्यान दीजिए कि हमारी बेटी आगे जाए और खेले। तो उन्होंने मुझे सपोर्ट किया और आगे भेजा।
आज रिश्तेदार सब चुप हो गए हैं।
हाँ, आज सब लोग चुप हैं, अब सब लोग प्राउड फील महसूस कर रहे हैं।
देखिए, प्राउड तो जाहिर तौर पर होंगे आज, लेकिन शालू क्योंकि आप एक बेटी हैं और बेटियों को लेकर जो सोच है वो समाज की अब धीरे-धीरे बदल रही है। क्या बेटी होने के नाते आपने कभी ये चीज़ें फेस की अपने आसपास में या अपने घर में कि आप बेटी हैं तो आप ये काम नहीं कर सकती हैं?
नहीं, ऐसा मेरे घर में तो ऐसा कुछ भी नहीं है, बल्कि बेटियों को तो बेटों से ज़्यादा देखा जाता है।
बेटियों को बेटों से ज़्यादा देखा जाता है। आपका भाई भी है एक, तो भाई आपसे प्रेरणा लेता है।
जी, मेरे दो ब्रदर हैं। हाँ, मेरे पापा जो है वो मेरे भाई को बोलते हैं कि तुम इससे कुछ सीखो।
हाँ, देखिए, बेटे को कहा जाता है घर के अंदर कि आप बहन से सीखिए, बहुत बड़ी बात है, क्योंकि बेटियों को जहां पर अब समाज में हालांकि बराबरी का दर्जा जो है वो कुछ हद तक मिलने लगा है, लेकिन साथ ही इसके लिए संघर्ष बेटियों ने भरपूर किया है। शालू, क्योंकि आपने इतना संघर्ष किया, आप आज पूरे देश के लिए प्रेरणा बन गई हैं, तो ऐसे में कोई संदेश आप आज देना चाहें देश की बेटियों को?
जी, मैं संदेश देना चाहती हूँ बेटियों को और पेरेंट्स को भी संदेश देना चाहती हूँ, क्योंकि ज़्यादातर मैंने ऐसे केसेस देखे हैं जिसमें लड़कियों की छोटी सी उम्र में उनकी शादी करवा दी जाती है और उनकी शादी उनकी मर्ज़ी से नहीं बल्कि उनके जो उनसे काफ़ी बड़े लोगों से उनकी शादी करवा दी जाती है और अपने ही स्टेट में नहीं बल्कि दूसरे स्टेट में उनकी शादी करवा दी जाती है। तो मैं इससे पेरेंट्स को ये मैसेज देना चाहूँगी कि वो अपनी बेटी को आगे बढ़ने के लिए, वो चाहे शिक्षा के प्रति हो, चाहे वो खेल कूद के प्रति हो, चाहे वो सिलाई हो, चाहे बुनाई, कुछ भी हो, उसमें अपनी बेटियों को आगे भेजे और उनको अत्यधिक वो उन्हें सम्मान दे, बढ़ा उन्हें बढ़ावा दे, ताकि वो अभी आगे जाके अपने स्टेट का और अपने देश का नाम रोशन करे।
उन्हें बढ़ावा दे, क्या ये जो चीज़ें आपने बताई कि जिस तरह से शादी कर दी जाती है छोटी उम्र में या आ, किसी के भी साथ जो है बेमेल, बेमेल जोड़ा जो है वो बना दिया जाता है, तो आपने अपने घर में भी देखी है ये चीज़ें?
नहीं, घर में तो नहीं देखी है, लेकिन काफ़ी मैंने केसेस ऐसे सुने हैं कि या फिर news में पढ़ा है कि आज वहाँ पे ऐसा हुआ, वहाँ पे ऐसा हुआ। तो मैं ये मैसेज देना चाहती हूँ कि पेरेंट्स ऐसा ना करें।
तो जो आप करना चाहते हैं आप ज़रूर करें, आप बजाय कि अपना ध्यान जो है इधर-उधर भटकाएँ, आप अपने लक्ष्य पर, अपने जीवन में आप क्या हासिल करना चाहते हैं उस पर आपका जो है एक एम जो है वो फिक्स होना चाहिए, ताकि उसको हासिल करने के लिए आप संघर्ष भी।
जी।
अच्छा, आप इसके अलावा और टीवी देखना पसंद करती हैं, किस तरह के शोज़ आप देखती हैं?
टीवी में शोज़ तो नहीं, बल्कि मैं जब टीवी देखती हूँ मैं sports से रिलेटिव ही देखती हूँ।
अच्छा, आप टीवी भी देखती हैं तो sports चैनल ही चलता है?
जी, sports चैनल ही।
तो sports चैनल पे फिर आपको पेसापालो की खेल तो बहुत ज़्यादा नहीं देखने को मिलती होगी?
नहीं, वो तो जैसे यूट्यूब पे हम देखते हैं, वो तो जैसे हमें गेम के बारे में कुछ सीखना हो तो हम यूट्यूब पे सर्च कर लेते हैं। बाकी कोई भी कोई सी भी गेम चलती हो तो sports चैनल लगा के हम वो देखते हैं, गेम ही देखते हैं।
अच्छा, तो आपका जो पहले आप जो गेम खेलती थी ट्वेल्थ क्लास तक आपने स्कूल के अंदर जो गेम्स खेले थे, फिर चाहे वो वॉलीबॉल हो और बैडमिंटन हो, जिसमें आप जो है आगे भी गई थी कई लेवल तक, तो उन गेमों की तरफ अब थोड़ा सा प्यार आपका उमड़ता है कि नहीं ये वापस से क्यों नहीं इसी को कंटिन्यू किया जाए?
हम्म। नहीं, उमड़ता तो है, लेकिन अब जिस फील्ड में हम चले गए थे, हम यही सोच रहे हैं कि अब जो हमने रास्ता अपनाया है, हमें जब तक इसमें मंजिल नहीं मिलती और अधिक हमें इसमें वो नहीं मिल जाता, तब तक तो अभी छोड़ेंगे नहीं,
इसमें ही लगे रहना है चाहे।
इसमें ही जुटे रहेंगे।
अच्छा, लक्ष्य क्या है? आपने बहुत सारे मेडल्स भी अब तक हासिल करने होंगे शालू, तो वो मेडल्स आप जब देखती हैं आपको कितना सुकून मिलता है?
जी। जैसे मैं उस रूम में जाती हूँ जहाँ पे मेरी मेडल और मोमेंटो रखी हुई है, वहाँ पे जाके ऐसा लगता है कि नहीं, मुझे अभी और भी लेना है और बहुत कुछ करना है, ये मेरे लिए कम है।
तो आपने एक स्पेशल रूम बनाया है जिसके अंदर आपके सारे मेडल्स आपने लगाए हुए हैं, तो आपको पूरा जो है रूम भी भरना है अपना और दूसरा एक और रूम तैयार करना है अभी।
जी। <laughs> नहीं, दूसरा तो आगे चाहेंगे तो दूसरा भी बनाएंगे, लेकिन अभी जो है उसी पे है।
उस रूम को तो मेडल से अपनी कामयाबी के, जो आपको कामयाबी को सराहने के लिए जो आपको जो है इनाम मिलता है उससे तो भरने की एक तमन्ना मन में होगी अभी।
जी।
अच्छा, माँ बाप जब आपके देखते हैं, मम्मी पापा जब आपके उस रूम में जाते हैं, आपके देखते हैं कि बेटी आज इतनी कामयाब हो गई है, इतनी उपलब्धियां हासिल कर रही है, तो वो आज क्या आशीर्वाद देते हैं आपको?
वो वो तो यही आशीर्वाद देते हैं कि बेटा तू आगे जा और आगे बढ़, हमारा आशीर्वाद तेरे साथ है, तू बहुत अच्छा करेगी और तू कंटिन्यू करती रहे।
यानी वो चाहते हैं कि आप निरंतर इसमें आगे बढ़ते रहें। जब रिश्तेदारों के ताने आपको सुनने को मिलते थे, आपके परिवार को सुनने को मिलते थे कि किस खेल में आप भेज रहे हो लड़की को, जीवन बर्बाद हो जाएगा, इस तरह की बातें जो है वो सुनी जाती थी, तो पेरेंट्स तब कैसे उस चीज़ को हैंडल करते थे या आप कैसे हैंडल करते थे, क्या जवाब देते थे आप रिश्तेदारों को?
जी। हम्म हम्म। पेरेंट्स तो चुप हो जाते थे, उन्हें तो डर लगता था कि हम अपनी लड़की को आगे भेज रहे हैं, अकेले भेज रहे हैं, तो पता नहीं क्या हो जाएगा। अब जिस हिसाब से अकेले जाना या आना सेफ़ नहीं होता है, तो वो सोचते थे कि जिस प्रकार से हम इसको अकेले भेज रहे हैं तो उस हिसाब से जैसे रिश्तेदार भी ऊपर से ताना मारते थे तो उन्हें थोड़ा सा डर लगता था कि एक बारी तो वो मुझे ये भी बोलते थे कि तू इस गेम को छोड़ दे और अपनी जो पढ़ाई है वो कर ले, उसके बाद देख लेना जो भी होगा दो तीन साल। तो फिर मैंने कहा कि नहीं, मुझे खेलना है और आप मुझे भेजेंगे, मैं जाऊंगी।
शालू, इसके साथ ही हालांकि पेरेंट्स तो आपके बाद में माने भी और आपको इस खेल में बढ़ावा भी दिया, लेकिन पेसा पालो खेल के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है, तो इस खेल को भी आगे, ताकि देश की जनता इसके बारे में जाने, लोग इसके तरफ जो है आगे बढ़ें, इसको लेकर भी आप या आपका आपकी जो टीम है वो कुछ प्रयास कर रही है?
जी, इसके लिए जब हम स्टार्ट स्टार्टिंग में गए थे तो हमने खुद ही टीम तैयार की थी, अपने himachal की टीम जो है हमने खुद ही तैयार की थी ले जाने के लिए।
हम्म। हम्म।
तो अब तो इसमें हमारे himachal में बच्चे भी इंटरेस्ट लेने लगे हैं पेसापालो गेम में, और ज़्यादातर ये साउथ में खेली जाती है। तो मैं चाहती हूँ जिस प्रकार से साउथ में ये गेम खेली जाती है उसी प्रकार हमारे himachal में भी खेली जाए।
हम्म। यानी साउथ में तो ये गेम जो है वो काफ़ी पॉपुलर है ही, लेकिन इधर हम उत्तर भारत की बात करें तो इधर जो है इस खेल को और बढ़ावा मिले और इसके लिए सरकार का साथ भी चाहिए होगा जाहिर तौर पर।
बहुत। जी जी।
तो वो जो है शालू चाहती हैं कि बाकी जो बच्चे हैं वो भी पेसापालो खेल की तरफ जो है आगे बढ़े। हालांकि शुरू में उन्होंने खुद ही अपनी टीम जो है वो तैयार करी। आज आप टीम को लीड भी कर रही हैं शालू, टीम की कप्तान आप हैं।
जी। जी, इंडिया टीम की कप्तान हूँ मैं। और world में जो हमारा फिनलैंड में world कप हुआ था उसमें मुझे world world कप में बेस्ट प्लेयर का अवार्ड भी दिया गया था।
तो बेस्ट प्लेयर का अवार्ड भी शालू शर्मा को मिला है world कप के अंदर।
जी जी।
तो बहुत बड़ी कामयाबी पेरेंट्स के को जब आपने बताया कि world कप में बेस्ट प्लेयर का जो है इनाम मिला है, ये अवार्ड मिला है आपको, तो क्या कहा उन्होंने?
तो जब मैं घर गई थी world कप से आने के बाद तो उन्होंने काफ़ी वो किया था। वहाँ पे सब लोग, गांव के लोग भी, जबकि माला मूला लेके सब लोग खड़े थे, तो पेरेंट्स को उनके आंखों से तो आंसू ही झलक रहे थे कि नहीं, उन्हें लग रहा था कि नहीं हमारी बेटी ने करके आई, कुछ करके आई है।
तो पेरेंट्स आज जाहिर तौर पर जो है गौरव महसूस करते हैं अपनी इस बेटी पर, जिसने अपने जुनून को देखते हुए जो उन्हें जीवन में हासिल करना था शालू को, अपने जुनून को उन्होंने जिंदा रखा, जीवंत रखा और साथ ही उसी को हासिल करने के लिए आगे भी बढ़ी, जिसके बाद आज उनके आसपास के लोग जो हैं वो न सिर्फ शालू को बल्कि उनके परिवार के हौसलों की भी दाद देते हैं कि आखिर किस तरह से आर्थिक तंगी होने के बावजूद, तमाम समस्याओं के बावजूद, कहीं से सहयोग न मिलने के बावजूद उन्होंने अपनी बेटी को इस काबिल बनाया है कि वो आज जाकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपने देश को रिप्रेजेंट करती है। ये कहानी थी मैं बेटी हूं मैं शालू शर्मा की, पेसापालो खिलाड़ी शालू शर्मा की, और अगले हफ्ते आपकी मुलाकात कराएंगे एक और ऐसी ही बेटी से। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।